Mastram कभी कभी होता है ना कि आप कोई ऐसी Webseries ऐसी मूवी देख लेते हैं जिसको देखने के बाद आपको ऐसा ही लगता है कि ये क्या टट्टी बना दिया है। उसी तरह से है Mastram. अंशुमन जो कि राजा राम के किरदार में है, जगत जो कि मामा के किरदार में है, तारा जो कि मधु के किरदार में है और आकाश जो कि गोपाल यानी कि राजा राम के दोस्त के किरदार में है, विपिन जो कि दुर्गा प्रसाद यानी कि जो पब्लिश करता है बुक्स उसके किरदार में है, रानी का रानी ही नाम है Webseries में भी। अब अगर मैं इस Webseries की बात करूं तो पूरी की पूरी Webseries जो है अश्लीलता से भरी पड़ी है, लेकिन क्रिंज वर्दी। मैं आपको बता दूं कि एक स्टोरी है मस्त जो कि अपनी बुक्स छापना चाहता है, अपना एक पूरी प्रॉपर जो है बुक बनाना चाहता है, लेकिन जैसे ही वो छापने के लिए जाता है तो वहाँ पे मना कर देते हैं कि इसमें कोई मसाला ही नहीं है, कौन तुम्हारी ये बुक स्टोरी पढ़ेगा, तुम इसमें मसाला लाओ। और वो ऐसा मसाला ऐड करता है, ऐसा मसाला ऐड करता है कि ये इस Webseries को दस एपिसोड तक खींच देते हैं। हर एक एपिसोड में अलग अलग कहानी आती है, अलग अलग आप कह सकते हैं कि वर्ग वल, वल्गर चीज़ें आती हैं और इसमें बस पूरी स्टोरी में Mastram इस तरह से स्टोरी लिखता जाता है पूरी Webseries में कि दस की दस Webseries, दस के दस एपिसोड में दस दस अलग अलग स्टोरीज़ है। अगर मैं एक एक मायने में इस Webseries के बारे में कहूँ तो बिल्कुल गार्बेज Webseries है, कोई इसमें स्टोरी का आता पता नहीं, क्या ये बताना चाहते हैं इस Webseries में, ये करना क्या चाहते हैं वो भी नहीं पता। लोकेशन उन्होंने ऐसी चुनी है जहाँ पे सर्दियाँ हैं, मैं आपको बता दूँ मनाली की लोकेशन इन्होंने चुनी है और मनाली में कौन साड़ियाँ पहनता है जिस तरह से इन्होंने इस Webseries में दिखाया मुझे नहीं पता। जैसा आप देख रहे होंगे ये है मनाली की ट्रेडिशनल ड्रेस और वहाँ पे ज़्यादातर जो लोग हैं वो सलवार कुर्ता इस तरह से पहनते हैं, तो कोई भी साड़ी नहीं पहनता हिमाचल में। तो ये पता नहीं कहाँ से तो इन्होंने ये साड़ी वगैरह दिखा दी, ना इन्होंने लोकेशन का लोकेशन के जो वहाँ पे कपड़े हैं उनको सही से दिखाया है ना तो कुछ। मुझे तो लगता है अगर मनाली वालों ने ये देखी तो वो तो इनको गालियाँ मार मार के Webseries वालों को वैसे ही मार देंगे। मुझे पता नहीं क्यों MX Player ने ये Webseries निकाली, क्यों उन्होंने ये Webseries लोगों को टॉर्चर दिया। ये तो वही बात होगी बॉलीवुड में जब कोई प्रोड्यूसर कोई एक्टर जो है दो तीन अच्छी अच्छी movies दे देता है तो उसके बाद तीसरी ऐसी क्रिंज वर्ती और ऐसी बेकार मूवी देता है कि लोगों का दिमाग फ्यूज हो जाता है, उड़ जाता है। उसी तरह से ये Webseries है। MX Player ने कुछ अच्छी Webseries दी, लेकिन ये ऐसी Webseries जिसको आप देख के सिर पकड़ोगे और आप कहोगे मारो मुझे मारो, मैंने ये देखी तो देखी क्यों। स्टोरी लाइन कुछ खास नहीं है। स्टोरी जैसा मैंने आपको कहा Mastram है, वो उसको अपनी स्टोरी डालना चाहता है, लेकिन उस तरह से कोई भी बुक नहीं पढ़ना चाहता, तो मसाला डालो मसाला डालो, एक ऐसा मसाला वो डालता है जो कि पूरी की पूरी Webseries इसी के अराउंड घूमती है। कौन ऐसा लगता है कि ये पूरी जिस तरह से उन्होंने Webseries दिखाई है तो ऐसा लग रहा है कि जो दुनिया है इनकी वो बस सेक्स के भरोसे ही चलती है। कहीं दिखा वहाँ सेक्स, जहाँ उठे वहाँ सेक्स, जहाँ सोने गए वहाँ सेक्स, खाने बैठे वहाँ सेक्स, पता नहीं पुलिस स्टेशन से लेकर के और पढ़ाई तक सब में इन्होंने वही डाला। इससे अच्छा तो आप।
खोल के देख लो। प्रमोट नहीं कर रहा मैं, लेकिन इस बेकार Webseries देखने से अच्छा है कुछ और देख लो। अपना टाइम बर्बाद मत करिएगा। दस एपिसोड है और पच्चीस पच्चीस तीस तीस मिनट के एपिसोड है। बेकार Webseries है, मेरे तो सर में दर्द लग गई देखने के बाद। इस Webseries को हमें टाइम बताया गया है वो है अमिताभ बच्चन, राजेश खन्ना का टाइम नाइन्टीज़, एटीज़ और नाइन्टीज़ का। और अगर हम देखें तो सॉन्ग्स बैकग्राउंड म्यूजिक में चल रहे हैं हनी सिंह के। अब ये क्या दिमाग लगा के इन्होंने Webseries बनाई है उसका भी अता पता कुछ नहीं। देखिए मैं कहूँगा एक्टिंग ओके ओके है, किसी ने ऐसी खास ओवर एक्टिंग नहीं की है। एक्टिंग ओके ओके है, स्टोरी लाइन तो इसमें कुछ थी ही नहीं, क्रिंज वर्दी स्टोरी है, बेकार स्टोरी है। इतने अडल्ट सीन्स डाले गए हैं कि मतलब दिमाग हिल जाता है देख के। और उसमें जो एक्सप्रेशंस इनके हैं वो वो देख के तो ऐसा मन करता है कि इनको एक थप्पड़ मारूं। इस Webseries को देखने के बाद तो ये लगता है कि जब कोई गंदी स्मेल वाली चीज़ आपके जूतों में लग जाती है और वो स्मेल जो आपको परेशान करती रहती है जब तक आप उसे साफ़ नहीं कर लेते, जब तक आपके हट नहीं जाती वो जूतों से, उसी तरह से Webseries है। एक बार आपने देख ली तो तब तक आपको परेशान करती रहेगी जब तक आपको एक क्वेश्चन सुन का जवाब नहीं मिलेगा कि आपने ये घटिया बेकार Webseries देखी तो देखी क्यों। बस यही कहूँगा, नो रेटिंग, साइलेंस। इतना ही कहूँगा कि Webseries में ये लगने वाला सबसे बड़ा कलंक है। और कहाँ तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इंडिया में Webseries आगे ग्रो कर रही है, असुर जैसी Webseries बन रही है, पंचायत जैसी Webseries बन रही है, मिर्ज़ापुर जैसी Webseries बन रही है, और एकदम से हमें देखने को मिल जाती है Webseries Mastram जैसी। तो इस अब movies में तो बॉलीवुड का कब्जा था ही था घटिया कंटेंट का, लेकिन अब Webseries में भी अगर इस तरह से कंटेंट का कब्जा होने लग गया तो भगवान ही बचाए। नो रेटिंग, मौन व्रत। आपको कहूँगा अपनी जान बचाएं, इस Webseries के आसपास भी ना भटकें। धन्यवाद।